हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। तो इससे पहले हमने आपको पार्ट वन छुट्टी का पढ़ाया है, जो कि सभी जो विभागीय एग्जाम है उसमें आते हैं, ये आपको भली भांति मालूम है। तो आज चलिए छः से शुरू करते हैं। और इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। तो चलिए क्वेश्चन ये जो छुट्टी नंबर छः शुरू करते हैं। सबसे पहला है स्टडी लीव। स्टडी लीव में सबसे पहले आपको जान लीजिए कि जो आप स्टडी लीव लेंगे वो आपका स्टडी का जो सब्जेक्ट है वो आपको आपके विषय जो है वो काम से संबंधित होना चाहिए। जैसे मान लिया कि हॉस्पिटल में आप काम करते हैं तो आप डॉक्टर की जो पढ़ाई है उसके लिए आप छुट्टी ले सकते हैं, या उसी तरह का जो रिलेटेड वर्क है उसके लिए आपको छुट्टी मिलेगी। आपको इतना सिर्फ याद रखना है कि काम से रिलेटेड आपको छुट्टी होना चाहिए तभी आपको मिलेगा। दूसरा है पाँच वर्ष की सेवा जो है आपकी पूरी हो चुकी हो तभी इस छुट्टी के लिए आप एलिजिबल हैं। जो मिनिमम सर्विस रिक्वायर्ड है वो फाइव इयर्स है और बैलेंस सर्विस है वो थ्री थ्री इयर्स है, मतलब तीन साल का सर्विस बचा होना चाहिए। कब? जब आपकी छुट्टी समाप्त हो। उसके बाद अध्ययन समाप्ति के समय तीन वर्ष का कार्यकाल शेष होना चाहिए। अभी आपको बताएं हैं balance service required three years. अध्ययन का क्षेत्र सरकार के लिए लाभप्रद होना चाहिए, जो अध्ययन का क्षेत्र है वो सरकार के लिए लाभप्रद होना चाहिए। उसके बाद है दो किस्तों में ये दी जाएगी आपको, दो किस्तों में एक बारह बारह महीने का दी जाएगी, आप ले सकते हैं स्टडी के लिए। इसको मैक्सिमम अट्ठाईस महीने तक ले सकते हैं। कब? जबकि आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव के साथ इसको ले सकते हैं। एक अलग प्रकार की छुट्टी होती है जो कि अगला हम आपको वही बताएंगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव क्या होता है। और इसको आप तीन साल तक मैक्सिमम भी ले सकते हैं, लेकिन इस, इसमें कंडीशन है कि आप या तो पीएचडी की डिग्री के लिए आप स्टडी करने जा रहे हैं या पोस्ट ग्रेजुएट पीजी की डिग्री के लिए स्टडी करने जा रहे हैं, तभी आपको छत्तीस महीने का एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव को जोड़ करके उतना मिल सकता है। और साथ ही आपको ये भी जानना है कि जब आप स्टडी लीव में होंगे तब आपको मिलेगा बेसिक, डीए और एचआरए, ये तीन सुविधाएं मिलेगी, बाकी आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। <clears throat> ये सरकार का रूल्स है। तो चलिए स्टडी लीव्स हो गया, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन ये छुट्टी नंबर सात है। छुट्टी नंबर सात है extra ordinary leave. Extra ordinary leave जो है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव जो है इसका नाम है असाधारण छुट्टी। असाधारण छुट्टी ये आपको बिना वेतन का मिलेगा, इसमें आपको वेतन नहीं दिया जाएगा। इसमें क्या है कि आपके खाते में छुट्टी हो या ना हो आपको ये छुट्टी मिलेगी।
छुट्टी आपका जो लीजिएगा उस सर्विस में नहीं काउंट होगा। जैसे एक होता है कि पाँच साल का सर्विस पूरा कर लेने पर तीन पास मिलता है, जो रेलवे कर्मचारी हैं एक साल के सर्विस तक उनको एक ही पास मिलता है। तो पाँच साल का सर्विस पूरा होने के बाद तीन साल तीन पास मिलता है, वो आपको इसमें सर्विस काउंट नहीं होगा, उस तरह की सुविधा आपको नहीं मिलेगी। उसके बाद है जो रेलवे में अप्रेंटिस हैं उनको ये सुविधा नहीं है, ये छुट्टी नहीं मिलेगी। छुट्टी अधिकतम पाँच वर्ष के लिए स्थायी कर्मचारी ले सकते हैं। जो स्थायी कर्मचारी हैं, परमानेंट जो एम्प्लॉय हैं, उनको पाँच वर्ष के लिए मिलेगी ये छुट्टी। अस्थायी कर्मचारी को पहला तीन महीना जो है प्रमाण पत्र के प्रमाण पत्र के साथ, मतलब मेडिकल सर्टिफिकेट यानी चिकित्सा प्रमाण पत्र के साथ मिलेगा। छः महीना का लेना चाहते हैं, पहला तीन महीना है जो विदाउट मेडिकल सर्टिफिकेट यानी कि बिना प्रमाण पत्र के साथ मिलेगा। अगर छः महीना लेना चाहते हैं तो उनको मेडिकल सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। और अगर और इनको असाध्य जो बीमारी है, गंभीर बीमारी है, जैसे लकवा हो गया, टीबी हो गया, कैंसर हो गया, इस तरह की बीमारी है, तो अट्ठारह महीने तक भी अस्थायी कर्मचारी ले सकते हैं। उसके बाद स्थायी कर्मचारी अगर ये छुट्टी लेंगे तो उनको तीन वर्ष का कार्यकाल शेष होना चाहिए। जो आप छुट्टी खत्म होगी उस पीरियड में आपका तीन साल तक सर्विस, मिनिमम सर्विस रिक्वायर्ड होना चाहिए। उसके बाद देखिए पैटर्निटी लीव जो है पीएल बहुत ही फेमस है और एग्ज़ाम में भी आता है और सबको मालूम भी होगा आप लोगों को, लेकिन इसमें कुछ ट्विस्ट है जो आपको मालूम नहीं है। पीएल क्या है? पितृत्व अवकाश है। ये दो जीवित बच्चों के लिए पुरुषों के को दी जाती है, मतलब कि दो बच्चे तक आपको दिया जाएगा, तीसरा बच्चा में आपको नहीं दिया जाएगा। उसके बाद क्या है, इसमें बच्चे के जन्म के छः महीने के भीतर यह अवकाश एक मुश्त एक ही बार में आपको लेना पड़ेगा। पैटर्निटी लीव जो है एक ही बार में लेना होगा। उसके बाद यह अवकाश पंद्रह दिनों का होता है, पंद्रह दिनों के लिए ये आप ले सकते हैं। बच्चे के जन्म का जो है छः महीने के भीतर आपको ले लेना है, यानी कि बच्चे के एज के छः महीने के भीतर आपको, बच्चे का एज अगर छः महीना हो गया तो आपको ये छुट्टी नहीं मिलेगी, आपको छः महीने के भीतर ही ले लेना है। इसमें किस्त नहीं है। और साथ में इसमें यह है कि यदि पहले बार, पहली बार में किसी को जुड़वा बच्चा पैदा होता है, जुड़वा ट्विंस, तो उनको एक ही बार ये सुविधा मिलेगी, सिर्फ सिर्फ एक बार। अगर पहली बार सिंगल बच्चा होता है, दूसरी बार जुड़वा होता है, ट्विंस होता है, तो आपको दो बार ये सुविधा मिलेगी। लेकिन पहली बार अगर जुड़वा हो गया तो आपको एक ही बार सुविधा मिलेगी, क्योंकि दो बच्चे तक ही ये छुट्टी दी जाती है। इस तरह से आप याद रखिएगा। उसके बाद है मैटरनिटी लीव, जो है मातृत्व लाभ, जिस तरह पुरुषों को मिलती है उस तरह महिलाओं को भी मिलती है। यह अवकाश जो है दो बच्चों तक ही महिलाओं को भी सीमित है, जो लेडीज हैं उनको भी दो दो बच्चों तक ही दिया जाएगा।
यह उन महिला रेल कर्मचारियों को दिया जाता है जिन्होंने चिकित्सा जो है द्वारा यह मालूम हो जाए कि वह गर्भवती हैं गर्भवती हैं, ऐसा उनको मालूम हो जाए, यानी कि मेडिकल सर्टिफिकेट के आधार पर ही आपको छुट्टी दी जाएगी जो मैटरनिटी लीव है। और पेटर्निटी लीव भी या तो आप हॉस्पिटल से लिखवा के ले आइए, बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनवा के लिए आइए, या आप स्टेट गवर्नमेंट या central government कहीं भी आप बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनवा के ले आइएगा, तभी भी आपको पेटर्निटी लीव मिलेगी। और मैटरनिटी लीव भी उसी आधार पर, मेडिकल सर्टिफिकेट के आधार पर दिया जाता है। इसकी अवधि जो है, इसकी अवधि 180 दिन की होती है। इसकी अवधि 180 दिन होती है और छः महीने के लिए आपको दिया भी जाता है। टोटल 180 दिन का दिया जाता है और एक ही किस्त में दिया जाता है, ये नहीं कि बार बार आप इसको बदलते रहिए। और यह छुट अच्छा यह छुट्टी जो है अविवाहित महिलाओं को भी दे है, जिनकी शादी नहीं हुई है उनको भी ये छुट्टी मिलेगी। किसी भी कारण से अगर वो गर्भवती हैं, बच्चे को जन्म देना चाहते हैं, तो बच्चे को जन्म देने के लिए जो मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा के लाएंगे गर्भवती का, उनको ये छुट्टी दी जाएगी। उन्हें भी 180 पूरा सारा सुविधा वही रहेगा, 180 दिन का दिया जाएगा। और इसमें क्या है कि इसमें और अतिरिक्त छुट्टी जो एल है वो भी इसमें जोड़ सकते हैं। यदि आपको कम पड़ रहा है, सुविधा है, आने में सुविधा नहीं मिल रहा है, तो आप एल ए पी भी, भी इसके साथ ऐड कर सकते हैं, इसमें आप ये सुविधा है। उसके बाद है कि एडॉप्शन लीव आ गया, मैटरनिटी लीव ख़त्म हो गया, एडॉप्शन लीव अब देखिए दसवां एडॉप्शन लीव क्या होता है, यानी कि जो आप बच्चा गोद लेगा उसका जो है छुट्टी होता है। बच्चा किसी को नहीं हो पा रहा है, अगर वो बच्चा गोद लेता है तो उसमें भी उसको छुट्टी मिलेगी। यदि पुरुष है एम्प्लाई, यदि फीमे फीमेल मेल है तो उनको पंद्रह दिन की छुट्टी मिलेगी। कब मिलेगी? जब बच्चा गोद लेने का कानूनी सर्टिफिकेट बनाइएगा, उस पीरियड से लेके छः महीने के भीतर आप पंद्रह दिन की छुट्टी ले सकते हैं। मेल एम्प्लाई, फीमेल के लिए अलग कंडीशन है। अच्छा, ये दो बच्चों के लिए, बच्चों के लिए अलग-अलग दिया जाएगा, ये रूल्स भी इसमें भी सेम है। एडॉप्शन लीव में भी दो बच्चे तक आपको मिलेगा। उसके बाद है कि इसमें बच्चा गोद लेना कानूनी होना चाहिए। इसमें कंडीशन है कि जो लीगल प्रोसेस से आप बच्चा गोद लेंगे तभी आपको ये आपको सुविधा छुट्टी की मिलेगी। और साथ ही बच्चे का एज एक वर्ष से कम होना चाहिए, एक वर्ष तक में भी आपको नहीं मिलेगा, एक वर्ष से एक दिन कम होना चाहिए तभी आपको ये छुट्टी मिलेगी। अच्छा, हमने आपको बताया कि जो फीमेल है उसके लिए अलग है कैटेगरी है, जो एडॉप्शन चाइल्ड का जो रूल्स है फीमेल के लिए अलग है। तो फीमेल के लिए क्या है देखिए, अगर बच्चे की उम्र एक माह से कम हो तो छुट्टी की अवधि एक वर्ष होगी। बच्चे की उम्र जो है एक माह से अगर कम हो तो फीमेल को एक वर्ष की बच्चों को देखभाल करने के लिए छुट्टी दी जाएगी। मेडिकल सर्टिफिकेट बन, जो लीगल सर्टिफिकेट होगा, कानूनी जो प्रमाण पत्र होगा बच्चा गोद लेने का, उस सर्टिफिकेट के अनुसार अगर बच्चे का एज एक वर्ष से कम हो तो उनको एक महीने से कम हो, एक माह से कम हो तो उनको एक वर्ष के दिया जाएगा। छः महीने या सात महीने से कम हो, छः महीना पूरा कर चुका हो या सात महीने से कम हो तो उनको छः महीने की छुट्टी दी जाएगी। नौ महीना पूरा कर चुका हो या दस महीने से कम हो तो उनको तीन महीने की छुट्टी दी जाएगी। इसी तरह अगर बच्चे का एज ग्यारह महीना हो तो सिर्फ उनको एक महीने का ही छुट्टी दी जाएगी। कहने का मतलब है कि आपको एक वर्ष से एक वर्ष तक ही बच्चे को सेवा करने के लिए छुट्टी दी जाएगी। इस तरह का प्रावधान मैटरनिटी लीव में है। तो इतना आपको ध्यान रखना है। आपको हम टोटल पढ़ा दिए हैं, दस लीव पढ़ा दिए हैं। और, और एक इसमें देखिए इस एबॉर्शन का भी इसमें है। अगर किसी कारण से एबॉर्शन हो जाता है, मतलब गर्भपात हो जाता है किसी महिला का, तो उनको 45 दिन की छुट्टी अतिरिक्त दी जाएगी गर्भपात के से थोड़ा रिलैक्स होने के लिए, थोड़ा कुछ भी जो सरकार का प्रावधान है। आपको सिर्फ इतनी याद रखना है कि एबॉर्शन के ऊपर 45 डेज़ का यानी कि 45 दिन का छुट्टी एबॉर्शन के लिए दिया जाता है हर महिलाओं को। तो इस तरह से 10 छुट्टी हो गया और 3-4 बचे हुए हैं, वो आपको अगले वीडियो में कवर कर देंगे। और वीडियो को ज़रा अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और आपके लिए मैं तत्पर हूँ, कुछ ना कुछ वीडियो डेली बनाता रहता हूँ आप लोगों के लिए। तो धन्यवाद, जय हिंद।